सभी का स्वागत है excise constable मतलब उत्पाद सिपाही के इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं आप लोगों को syllabus के बारे में पूरा डिटेल करने वाला हूँ कि क्या-क्या syllabus है, आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, कितने मार्क्स का जो है इसमें आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा, physical कितने किलोमीटर का होगा, मेडिकल कैसे होता है, कौन सा स्टेप आपका कब लिया जाएगा, कब physical लिया जाएगा, कब मेडिकल लिया जाएगा, कब running होगा, कब आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। ये सबसे बड़ा जो है कन्फ्यूजन वाली बात स्टूडेंट के लिए हो जा रहा है। और सबसे बड़ा कन्फ्यूजन अभी जो हो रहा है वो हो रहा है running के बाद क्या होगा, मेडिकल होगा या आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। वो सब चीज़ को अभी मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का ये इशू हो रहा है कि running के बाद तुरंत मेडिकल ले लिया जाएगा, तो वो मैं अभी क्लियर करूँगा, वीडियो में बने रहिएगा। बाकी आप लोग ये चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ देखिए विज्ञापन संख्या जो है एक बाईस है, क्योंकि आप जान रहे हैं कि <laughs> ये वैकेंसी आने के बाद इस पर केस हो चुका है ऑलरेडी, और जो बच्चे केस किए हुए हैं इसमें, तो मैं उनके लिए भी कुछ दिन बाद जो है पूरा क्लियर करके उसका भी बताऊंगा कि आपका क्या हो सकता है इसमें और क्या मैटर था, वो सब मैं पूरा खुद पहले जान लेता हूँ क्या है नहीं है। उसके बाद एक अच्छा सा वीडियो बना के जो हंड्रेड परसेंट सही हो और आने वाले टाइम में आपके साथ क्या होगा और इस केस का क्या हो सकता है पता करके मैं आपको बहुत जल्द बताऊंगा। और, और जो भी बताऊंगा सही बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि आपको धोखा में रखूंगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, उसके बाद आप देखिए आगे बढ़िएगा तो आप इस वीडियो में मैं तो मैं syllabus ही बताऊंगा, लेकिन आपको थोड़ा-थोड़ा सब चीज़ बता देता हूं, ठीक है। जैसे आपको अगर जो न्यू देख रहे हैं उसको अगर कुछ पता नहीं है तो सारा चीज़ उसको एक ही बार में एक ही वीडियो में पता चल जाए। तो पाँच सौ तिरासी जो है वैकेंसीज था, जैसे मैंने आपको बता चुका हूँ पहले ही, कुछ वीडियो आया था उत्पाद सिपाही के लिए मैं बनाया हूँ, उसमें पाँच सौ तिरासी सीट है सभी कम्युनिटी मिला के, ठीक है। अब उतना मत देखिए, बस इतना ही जानिए कि पाँच सौ तिरासी सीट है। उसके बाद आप नीचे आइएगा तो कोटीवार वगैरह जो है वेतन वगैरह इसमें देख ही रहे हैं, क्वालिफिकेशन टेंथ है। और इसके बाद आपका जाके मेजरमेंट वगैरह आप लोग देख लीजिएगा खुद ही, आपको पता होगा ही। कट अप डेट भी मालूम होगा। एज वगैरह जो है ट्वेंटी फाइव है, वो आप जान ही रहे होंगे। हाँ, इस वीडियो में मैं शॉर्ट में पार कर रहा हूँ क्योंकि ये जो है syllabus के लिए मैं बना रहा हूँ वीडियो, और syllabus के लिए ये सभी बच्चे देखने की कोशिश करेंगे इसको। हाँ, तो आप देखते जाइए स्क्रीन पे जो आ रहा है, अगर आपको जानकारी नहीं है तो आप वीडियो को पॉज करके आप उसे आराम से देख सकते हैं। ये जो प्रोसेस बताया गया है कि किस तरह से फॉर्म फिलअप होगा, कितना फ़ी लगेगा, वो सब अभी जो है मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, वो पार हो रहा है। हाँ देखिए, मेन जो मकसद है इस वीडियो का और मैं जिस मकसद से इस वीडियो को बना रहा हूँ वो अब स्टार्ट हुआ है। यहाँ देखिए आपका प्रोसेस जो है पहले होगा शारीरिक दक्षता परीक्षा, मतलब physical, और वो 10 किलोमीटर होगा बॉयज़ के लिए, वो जान रहे हैं 10 किलोमीटर आपका सिक्सटी मिनट्स में है। गर्ल्स के लिए आप लोग अभी बता दे रहा हूँ उसके लिए। उसके बाद लिखित परीक्षा आपका होगा, उसके बाद चिकित्सीय जांच होगा, मतलब मेडिकल होगा। तो मेडिकल आपका कब होगा? जब जब आप रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे तब आपका मेडिकल होगा। और रिटन में कितने स्टूडेंट को बुलाया जाएगा? तो थ्री टाइम्स जितना भी है आपका, जैसे जनरल में अगर फोर्टी एट सीट है तो अड़तालीस को तीन से आप गुना कर दीजिए, उतने बच्चे को मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद उसमें से दो बच्चे को बाहर कर दिया जाएगा और एक बच्चे का फाइनल सिलेक्शन होगा जो मेरिट के रूप में आपके जो है jssc वेबसाइट पे शो होगा और उस बच्चे का नौकरी लगेगा, ठीक है। उसके बाद आप देखिए नीचे अगर आते हैं तो सब्जेक्ट वाइज जो है नंबर्स बांटा गया है। इसमें देख लीजिए कौन कौन सब्जेक्ट होगा। तो पेपर वन होगा, पेपर टू होगा और पेपर थ्री होगा। पेपर वन जो है वो सिर्फ क्वालिफाइंग होगा, ये आप लोग को पता होगा अभी तक। जो झारखंड में जो जितने भी एग्जाम होते हैं सब में यही चला आ रहा है। तो अस्सी परसेंट जो है इसमें आपका हिंदी भाषा से और चालीस परसेंट जो है अंग्रेजी भाषा से। इसमें सबसे बड़ा बात ये लिखा हुआ है, देखिए थर्टी परसेंट जो है आपको नंबर लाना पड़ेगा। थर्टी परसेंट मतलब एक सौ बीस में थर्टी परसेंट मान लीजिए कितना हो गया, थर्टी सिक्स क्वेश्चन हो गया। और थर्टी सिक्स क्वेश्चन का मार्क्स कितना होता है, इंटू थ्री कर दीजिए, वन जीरो एट, एक सौ आठ नंबर होता है। तो आपको तीन सौ साठ में एक सौ आठ नंबर लाना है पास करने के लिए, जो काफ़ी इजी है। अगर आप नहीं भी पढ़िएगा, अगर आप टेन पास हैं तो ईजिली आप पास कर सकते हैं। उसके बाद आप जाइए सेकंड जो है पेपर टू आपका जो है वो लैंग्वेज पेपर होता है, जो अधिकतर बच्चा जो है खोरठा या नागपुरी रखते हैं। तो खोरठा नागपुरी के लिए मैं अलग से वीडियो लाऊंगा, उसमें पूरा डिटेल जो है एक पूरा syllabus ही है। खोरठा का बहुत बड़ा syllabus है, नागपुरी के लिए भी बहुत बड़ा syllabus है। तो वो दोनों को मैं syllabus को बारी बारी से बताऊँगा। और पेपर टू को अब छोड़ दीजिए, आप लोग जो भाषा रखिएगा उसके बारे में कमेंट कीजिएगा, मैं उसको क्लियर करूँगा, ठीक है। बाकी पेपर थ्री जो है सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पेपर टू और पेपर थ्री मिला के जो है वो मेरिट डिसीजन होगा, मेरिट बनेगा, ठीक है। उसके बाद आप देख लीजिए पेपर थ्री में क्या क्या है। पेपर थ्री, हाँ यहाँ पे देखिए शो कर रहा है, समान अध्ययन है, झारखंड राज्य से संबंधित है फिफ्टी क्वेश्चंस, समान विज्ञान है बीस क्वेश्चन, समान गणित है दस क्वेश्चन, टोटल एक सौ बीस प्रश्न, वही तीन सौ साठ नंबर है। इसमें जितना अधिकतम नंबर लाइएगा मेरिट में आपका जो है ज़्यादा चांस बनेगा। इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको नहीं देखना है, अधिक से अधिक नंबर लाके मेरिट में आगे बढ़ना है पेपर टू और पेपर थ्री में। पेपर वन में जो है आपका क्वालिफाइंग है, इसलिए तीस परसेंट नंबर लाइएगा, छत्तीस क्वेश्चन आप एक सौ बीस में सही कर देते हैं तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे, मतलब पेपर टू और पेपर थ्री आपका चेक होगा और उसका नंबर आपका मेरिट के लिए, आप मतलब मेरिट की दौड़ में रहेंगे, ये इसमें होता है, ठीक है। उसके बाद आप जाइए नीचे आइएगा तो इसमें इसमें तो मिनिमम देखना ही नहीं है आपको, इसमें अधिकतम लाना है, ठीक है। और उसके बाद देखिए जो अभी मैंने पेपर वन में बताया, इसमें देखिए इसको syllabus को और डिस्क्राइब्स कर दिया गया है। तो हिंदी अनुच्छेद से आएगा बीस क्वेश्चन, हिंदी व्याकरण से आएगा साठ क्वेश्चन। ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए, क्योंकि टेंथ लेवल में जो है हिंदी व्याकरण सबका स्ट्रांग रहता है, क्योंकि हिंदी व्याकरण से टेन वाले जो हैं C B S E board नहीं है, ये बोल रहे हैं, क्या बोलते हैं इसको, एन सी ई आर टी वाले जो स्टूडेंट हैं, जैक बोर्ड वाले, ठीक है, तो उसका काफ़ी स्ट्रांग रहता है व्याकरण, तो उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात यहाँ नहीं होगी, ठीक है।
और हिंदी भाषा से क्या होगा तो अंग्रेजी अनुच्छेद पर आधारित होगा प्रश्न, बीस प्रश्न होंगे और अंग्रेजी व्याकरण पर बीस प्रश्न होंगे। व्याकरण मतलब काफ़ी ईजी होता है, अपोजिट वर्ड वगैरह आएगा और पैसिव वगैरह आता है छोटा छोटा, तो वो सब तो ईजिली हो जाएगा। पेपर टू तो मैं जैसे भी बताया कि क्षेत्रीय भाषा होगा आपका, इसमें आप देखिए हो है, खोरठा है। खोरठा का syllabus मैं बहुत जल्द बताने वाला हूँ उत्पाद सिपाही को लेकर, कौन सा बुक से पढ़ें जिसमें पूरा syllabus आपका कवर हो जाएगा एक ही बुक से, और वो है स्पर्धा पब्लिकेशन का। वो भी मैं किताब आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा और बताऊंगा क्या प्राइस है क्या नहीं है, किस तरह से है जो आपको तैयारी करना चाहिए इस बुक से, ताकि आपका एक ही किताब से पूरा तैयारी हो जाए और भटकना ना पड़े। बाकी आप लोग देख लीजिए जितना भी है क्षेत्रीय लैंग्वेज का है, अभी स्क्रीन पे शो हो रहा है, ठीक है, क्षेत्रीय लैंग्वेज देख लीजिए। अब पेपर थ्री का जो है वो स्टडी मटेरियल आपको देखने का जो है ज़रूरत पड़ेगा। तो इसमें देखिए सामान्य अध्ययन से जो है इतना कुछ है, आप लोग देख लीजिएगा। वैसे इसका कोई मतलब नहीं है, जो जनरल स्टडी होता है वो सब में लगभग एक ही होता है, एक ही पढ़ना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान, पूरा झारखंड पढ़ना है, कौन से बुक पढ़िएगा जिससे आपका पूरा क्लियर हो जाएगा, झारखंड उससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। वो भी मैं बहुत जल्दी बुक लिस्ट वाले प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा कि कौन सा बुक आपको झारखंड का पढ़ना चाहिए। और सामान्य विज्ञान से तो आप एक किताब कोई भी उठा लीजिए, या नाइन टेन का किताब अगर उठा लेते हैं तो आपको कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा और किताब उठाने का, क्योंकि नाइन और टेन वाले किताब से पीसीएस वाले बच्चे तैयारी कर रहे हैं और सारा क्वेश्चन फंसता है उससे, ठीक है। बाकी सामान्य गणित अगर है तो अगर आप टेन पास हैं, अगर ईमानदारी से पास किए हैं तो आप सामान्य गणित में झारखंड में इतना घटिया लेवल है मैथ का कि मत पूछिए, एकदम क्वेश्चन देखते ही आंसर आप टिक मार दीजिएगा, अगर कितना भी कम जानकार हैं तो। तो मैथ में उतना ध्यान मत दीजिए आप लोग। बाकी आप लोग देख लीजिए यहाँ शारीरिक दक्षता वाला जो है वो नीचे दिया गया है। दस किलोमीटर जो है अभी मैंने बताया कि दस किलोमीटर साठ मिनट में है पुरुष के लिए। महिलाओं के लिए जो है उसको देखने की ज़रूरत है कि पाँच किलोमीटर में, सॉरी, पाँच किलोमीटर दौड़ने के लिए आपको चालीस मिनट का टाइम दिया जाता है, जो काफ़ी ईजी है, आप कर सकते हैं। लेकिन हाँ, उसके लिए प्रैक्टिस चाहिए और हल्का फुल्का अभी से प्रैक्टिस करते रहिएगा तो आराम से हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका जो है एग्ज़ाम लिया जाएगा, इसमें थ्री टाइम्स बच्चे को पास किया जाएगा, जितने बच्चे देंगे कैटेगरी वाइज जो है वो पास किया जाएगा, ठीक है, तीन टाइम्स। उसके बाद आपका जो है मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, हाँ, उसके बाद जो है उसमें मेडिकल में कुछ बच्चे छटेंगे, उसके बाद फाइनल मेरिट आपका लगेगा। बस यही था syllabus excise constable का। उसके बाद जो है अपकमिंग वीडियो जो मेरा है जैसे सी सी जी एल को लेके होगा, जिसको मैं बताऊंगा कि किस तरह से और कितना मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है आपका एग्जाम में, और बुक लिस्ट जो है बारी बारी से बताते जाऊंगा। जैसे आज excise constable का उत्पाद सिपाही का मैं syllabus बताया, तो इसका बुक लिस्ट अगला वीडियो में इसका प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जहां अब अलग-अलग प्लेलिस्ट बन जाएगा, ठीक है। मेरे चैनल पे आप जाके देखिएगा तो उसमें आपका बुक लिस्ट मिल जाएगा, जिससे आपको ईजी होगा। और इस चैनल को मैं कुछ दिनों में इस हद तक आगे बढ़ा दूंगा कि आपको कोई परेशानी नहीं होगा। अगर आपको झारखंड में एग्ज़ाम देना है तो आपको सब चीज़ एक प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। जैसे आपको मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता देता हूँ, Excise constable अगर उत्पाद सिपाही का वैकेंसी के लिए आप अप्लाई किए हैं तो आपको ये होगा कि एक ही वीडियो में, एक ही चैनल में सारा चीज़ मिलेगा। उसमें आपको syllabus क्या है, कितने मार्क्स के आएंगे, physical से रिलेटेड, मेडिकल से रिलेटेड जितना भी जानकारी होता है और स्टडी मटेरियल तक भी सब एक ही चैनल में आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो आपको 10 चैनल देखने का ज़रूरत नहीं है और अपना टाइम वेस्ट करने का ज़रूरत नहीं है। बस उसके बाद अगला वीडियो jssc CGL को लेकर मैं कोशिश करता हूँ कि उसका syllabus डिस्क्राइब करूँ और जो अपकमिंग जो है एग्ज़ाम बहुत जल्द लेने वाली है सरकार jssc CGL का, ठीक है। तो बाकी चैनल पे अगर न्यू है, अगर मेरा वीडियो आपको लगता है कि कुछ हेल्प कर पा रहा हूँ आपका, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम में और बहुत हद तक मैं इस पर मेहनत करने वाला हूँ और सारा चीज़ मैं एक ही चैनल पे अवेलेबल कराने वाला हूँ, जिससे आपको काफ़ी हद तक सुविधा होगा। और यही कोशिश मेरा है, क्योंकि मैं छात्र के मुद्दों को हमेशा जानता हूं और क्या करने से छात्र को फ़ायदा होगा ये भी मुझे पता है। तो चैनल पे अगर न्यू है तो चैनल को फिर से एक बार कहूँगा कि सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि वीडियो आते रहेगा अभी रेगुलर, जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा तो रेगुलर वीडियो देता रहूँगा। बाकी वीडियो देखने के लिए फिर से सभी का एक बार धन्यवाद।